Hello friends, welcome to our channel stock engineers. So guys, जैसा कि हम डेली इंडेक्स का एनालिसिस करते हैं तीन मिनट के अंदर, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम डेली चार्ट देखेंगे। इस लेवल की हमने बात की थी कि ये लेवल हमारा रिटेस्ट की तरह काम कर सकता है। ये टूटा तो नेगेटिव है, नेगेटिव के बाद क्या है नेक्स्ट हमारा जो कि बोल सकते हो बाय ऑन डिप, हमारा जो लास्ट अभी के लिए ये लेवल है ये टूट गया तो आपको वैसे भी हंड्रेड परसेंट बाहर बैठ जाना चाहिए ट्रेडिंग अकाउंट से। Investing अकाउंट की मैं कहीं पे भी बात नहीं करता। मैं अगर बोलता हूँ ट्वेंटी परसेंट, जो लास्ट वीडियो में मैंने इस कैंडल पे बोला था कि ट्वेंटी परसेंट आप बाहर बैठ जाइए, जो कि गैप से रेसिस्टेंस ले रहा है, तो वो भी मैंने ट्रेडिंग अकाउंट के लिए बोला था। आज मैं बोल रहा हूँ फोर्टी परसेंट बाहर बैठ जाइए, तो वो भी मैं ट्रेडिंग अकाउंट के लिए बोल रहा हूँ। तो इसका, इस पे चलते हैं, बैंक निफ्टी पे चलते हैं एक बार फिर से। बैंक निफ्टी पे देखें तो वैसे ओवरऑल आपका नेगेटिव नहीं हुआ दोनों सेक्टर में। एक चीज और मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, जैसे कि यहाँ पर ये हायर हाइज है, राइट, ये हायर हाइज का लो नहीं होना, यानी डेली चार्ट पे आपका कोई अभी इफेक्ट नहीं आया है इस तरह का कि आप बिल्कुल हंड्रेड परसेंट मार्केट से बाहर बैठ जाओ या फिर सब कुछ सेल कर दो। इवन अभी रिटेस्ट भी नहीं हुआ। फर्स्ट चीज ये। दोबारा हम निफ्टी पे चलते हैं। निफ्टी में आप देखोगे अगर मैं छोटे-छोटे स्विंग्स भी लूं, ये छोटे-छोटे यहाँ पर जैसे ये स्विंग लूं, ये स्विंग लूं, तो इस स्विंग का भी लो भी नहीं टूटा है। इसका मतलब लोअर लो अभी नहीं बने हैं डेली चार्ट पे। आज मैं ये बात कर रहा हूँ, अभी ये डेली चार्ट की बात कर रहा हूँ। इस तरह से बना है, हो सकता है अब आगे ऊपर चला जाए। तो डेली चार्ट पे अभी के लिए हमारा क्या लेवल है, ये भी टूटना बाकी है, या फिर बैंक निफ्टी में ये लेवल अभी, यानी एटलीस्ट थोड़ा देखो, थोड़ा चिन्ना मिन्ना माइनर से आपको छोड़ना पड़ेगा कि आपने भाई दो रुपये नीचे चला गया सब कुछ खत्म हो गया, नहीं, एटलीस्ट यहाँ तक इस लेवल तक जो ब्लैक लाइन है वहां तक का वेट करेंगे डेली चार्ट पे। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि फोर्टी परसेंट आप बाहर बैठ सकते हो। रीजन फोर्टी परसेंट बाहर बैठने का क्या है, फिर हम चलते हैं अपने इंट्राडे चार्ट पे। तो इंट्राडे चार्ट पे हमने कल ही ये चीज डिस्कस कर ली थी कि ये आपका लोअर लो बना रहा है, यहाँ पर आपकी फिफ्टीन मिनट की कैंडल तक भी आपकी क्रॉस नहीं कर पाया, तो अगर सिक्सटी वन पॉइंट एट के पास आपका, अ, सस्टेन करता है तो ठीक है, लेकिन फर्स्ट कैंडल ने ही आपको बता दिया कि नहीं सस्टेन कर रहा है। तो हमारा स्ट्रक्चर क्या है, तो स्ट्रक्चर को फॉलो करना है, चाहे आप कितना भी कैश ट्रेडिंग करते हो, बुलिश आपका व्यू हो, लेकिन सामने जो चीज है उसको नेग्लेक्ट नहीं करेंगे हम, ठीक है। ये lower lows, proper lower lows बन रहे हैं और हर बार हम ये डिस्कस कर रहे हैं। तो अभी भी क्या होगा, अभी हम अपॉर्चुनिटी क्या देखेंगे शॉर्ट टर्म में। अभी अगर ये ऊपर सस्टेन करता है अगेन तो वेरी गुड, नहीं तो हमारा क्या होगा, जैसे ही कोई अगर बाउंस आता है, गैप अप होता है, तो हम देखेंगे सिक्सटी वन पॉइंट एट या फिर इस गैप या फिर इस ट्रेंड लाइन के आसपास कहीं पे रेसिस्टेंस ले रहा है और नीचे जा रहा है, तो फिर क्या होगा, सेलिंग की साइड पे अब चले जाएंगे। यानी जैसे ही बाउंस आता है तो कोशिश करेंगे कि सेल साइड में अगर हमें अपॉर्चुनिटी मिलती है तो हम ले लेंगे, जब तक इसके ऊपर ये सस्टेन करके ऊपर की तरफ नहीं जाता। अगर यहाँ से रेसिस्टेंस लेके नीचे आ रहा है, यहाँ से रेसिस्टेंस लेके नीचे आ रहा है, या फिर हो सकता है यहीं से ही रिवर्स हो जाए, तो हम अभी क्या करेंगे, लोअर लो ट्रेंड को फॉलो करेंगे, ना कि हम हर बार ये सोचेंगे कि अप साइड कब आएगा, अप साइड कब आएगा। वो हो जाएगा हमारा बायसनेस, हम वो बायसनेस नहीं रखेंगे। कब तक, जब तक इस लेवल के ऊपर फिर से नहीं आता, यानी यहाँ से वापस गिरने के बाद नेक्स्ट सपोर्ट आपका आपके सामने है। अगर ये इसको सस्टेन करना ही है हायर हाइज, <clears throat> तो वो जो बनेंगे तब हम देखेंगे कि हाँ भी हाई राइज बन रहे हैं, <clears throat> अब आपके लिए पॉसिबिलिटी है कि आप लॉन्ग साइड में कुछ पोजीशन देखें। अभी नहीं है तो हम नहीं बोलेंगे कि अब आपको फिर भी अपना बायसनेस ऊपर रखो, नहीं, ऐसा नहीं होगा। ट्रेंड चल रहा है नीचे तो कोशिश करो कि कहाँ पे भी आपका यहाँ सस्टेन कर रहा है, नहीं कर रहा, नहीं कर रहा तो आपको पता है कि वो डाउन साइड के लिए अभी भी पॉसिबिलिटी ज्यादा है डाउन साइड की, और नेक्स्ट सपोर्ट आपका ये है, ठीक है, 19,300। तो बैंक निफ्टी में भी सेम है, बिल्कुल सेम है। ये देखो डाउन साइड जा रहा है, डाउन जा रहा है। अब आपका नेक्स्ट अब सपोर्ट आपके सामने है, अगर यहाँ तक जाता है तो ठीक है, अदरवाइज आपको हर बार एक फिबोनाची या फिर गैप को देख लेना है, यहाँ पर सस्टेन कर रहा है गुड, नहीं कर रहा तो आपको पता है कि डाउन साइड में अब आपकी पॉसिबिलिटीज ज्यादा है। तो यहाँ पर इस वीडियो को मैं एंड करता हूँ। Thank you.